शेरे ब्रमास्त्र बगला मुखी कवच जिसके पाठ करने से समस्त दुखों का निवारन होता है, समस्त शत्रों का पिनाश होता है, समस्त बुरी ताक्तों का शाय होता है अब शुरू करते हैं मा बगला मुखी कवच अथ बगला मुखी कवचं प्रायब्यते शुरुतवाज बगला भूजाम तोत्रम चाब महेश्वर इंदानिम श्रोत मिच्छामी कवचं बदमे प्रबो वेरी नाश्क्रम दिभ्यं सर्व शुब विनाशनं शुब्दं सुवरंता पन्यं त्राही मादुक नाशनं श्री वेर्व उभाच कवचं शुनू प्रवक्षामी बैर वी प्राण बल्लबं पडत्वादार जित्वातू तैर्लोकै विजै बवेत विनी योग ओम अस्य श्री बगला मुखी कवचस्य नारद रिशी अनुषटू पशंद श्री बगला मुखी देवता लीम बीजं हाईम कीलकं तुर्शा चदुष्टापे सेत्थै जपे विनी योग अथ गवचं शेरो में बगला पातू हैटतै में कांक शरी परा ओम रिंगो में ललाडेच बगला वेरनाशनी गदा हस्ता सदापातू मुगं में मौक्षदाईनी वेरी जवातरा पातू कंठमे बगला मुखी उत्रवनावी देशंच पातू नित्यम बरादबरा प्रात परतरा पातू मंगुम् सुरेश्वरी अस्तो चेव तथा पादो पार्वती पर पातू में विवादे विश्मे गोरे संगरा मेरी पुसंकडे वितां बर्द्रा पातू सर्वंगं शिवनर्तकी शेवेद्या सम्यंपातू मातं की पूरता शवा पात पुत्रं सुधाम चैव कलत्रं कालिकामं पात नित्यम बरांत्रं में पित्र शूलेनी सदा रंद्रेही बगला देव्या कवचमन मुखोदतं नाई वेदेय मुख्याए सर्वसिद्धी परदायकं पार्नादर डाना दस्त्य पूरिनात वाष्तम लवेद इदं कवचम गियत्वाजो जपेदद बगला मुखिम पवंति शोनिम्तं तस्य योगिन्ने ब्राई बसादरा वशेच गर्षणी चैव मारने मोहिनी तथा महाबय विपत्तोच पठेर बाठिये तूता जा तस्य सर्वता सिद्धी स्यादद बक्ति युक तस्य पार्वती जैमा बगला मुखिम